हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome to one day exam target. आप सभी का आपके अपने चैनल 1dayexamtarget पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम देखेंगे evs के पर्यावरण के बहुत ही इंपॉर्टेंट सेलेक्टेड पूरे 55 क्वेश्चन। ये 55 बहुत ही इंपॉर्टेंट सेलेक्टेड क्वेश्चन का कलेक्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। सभी क्रीम क्वेश्चंस हैं, चुने हुए सेलेक्टेड क्वेश्चंस। सभी स्टूडेंट जितने भी लोग ऑफलाइन या लाइव वीडियो देख रहे हैं तो आप सभी लोग रिप्लाई कमेंट सेक्शन में ही करेंगे। इससे दो फायदा होगा, एक तो हमें ये पता चलेगा कि आप लोग सही से पढ़ रहे हैं या बस चीटिंग कर रहे हैं। दूसरा, इससे भी बड़ा फायदा ये होगा कि लिखने से आपकी मेमोरी में वो फीड हो जाएगा कि ये क्वेश्चन आप लोगों ने पढ़ा है। तो जल्दी जल्दी से आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में रिप्लाई करेंगे फटाफट से, जिससे कि मुझे पता चल सके कि आप लोग सच में पढ़ाई कर रहे हैं कि नहीं। और आप लोग वीडियो को लाइक और दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलेंगे। आपका लाइक हमारे लिए पावर बूस्टर की तरह काम करता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए आज के अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को।
पे सौर विकिरण की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका किसमें है? विकल्प आप सभी के सामने, कार्बन चक्र में, हाइड्रोजन चक्र, जल चक्र, नाइट्रोजन चक्र। विकल्प यहाँ पे आपका कौन सा सही होगा? ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, जल चक्र में। जल चक्र में सौर विकिरण की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका है। सौर विकिरण जल चक्र को चालित करता है और जल का वाष्पीकरण करता है। सौर विकिरण द्वारा बर्फ का जल में द्रवीकरण होता है, फिर जल चक्र हाइड्रोस्फीयर में जल की विभिन्न गतिविधियों को दर्शाता है। इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीजें। सौर विकिरण, पानी रहता है तो उसका वाष्पीकरण होता है, फिर उसके बाद संघनन, फिर उसके बाद फिर इसका वर्षा के रूप में बूंद, वर्षा के रूप में ये जमीन पर गिरता है, फिर ये पूरा चक्र इस तरीके से साइकिल ये चलती रहती है। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो ऑप्शन यहाँ पे इस तरीके से सही हो जाते हैं, कौन सा? सी, जल चक्र। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे आते हैं, वर्षा की मात्रा निर्भर करती है, किस पर निर्भर करती है? वर्षा की मात्रा निर्भर करती है, विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है बी, वायुमंडल में नमी पर। वायुमंडल में नमी वर्षा की मात्रा का निर्धारण करती है। सभी प्रकार की वर्षा की मात्रा जैसे बूंदाबांदी, वर्षा, बर्फबारी, ये सभी वायुमंडल में नमी की मात्रा में बढ़ोतरी से बढ़ जाती हैं। समझ आ रही है? वर्षा की मात्रा कैसे वायुमंडल में नमी पर निर्भर करती है? इन सभी की मात्रा नमी की मात्रा में बढ़ोतरी से बढ़ जाती है। जैसे नमी बढ़ेगी इन सभी की मात्रा बढ़ती जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अगला है, पृथ्वी के चारों ओर गैस, गैसों के समूह को क्या कहते हैं? पृथ्वी के चारों ओर गैसों के समूह को क्या कहा जाता है? भूमंडल, जलकण, वायुमंडल, जलमंडल। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाएगा सी, वायुमंडल।
पृथ्वी के चारों ओर विद्यमान गैसों, वायु के समूह को क्या कहते हैं? वायुमंडल। इसमें कौन कौन सी गैसें पाई जाती हैं? नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड और अन्य गैसें। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। वायु एक क्या है? यौगिक है, तत्व है, मिश्रण है, विद्युत अपघट्य है। ऑप्शन यहाँ पे आपका कौन सा सही होगा? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप लोग मार्क कर लीजिए इसे, खूब पूछा जाता है। तो वायु विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, मिश्रण है। आपको हम कई बार बता चुके हैं मिश्रण और यौगिक में क्या अंतर है। देखिए वायु गैसों का मिश्रण है, मिश्रण और यौगिक दोनों में, मिश्रण एक तरफ मिश्रण है, एक तरफ यौगिक है, दोनों में दो या दो से अधिक तत्व मिले होते हैं, लेकिन मिश्रण में इनका जो रेशियो होता है, अनुपात होता है, वो फिक्स नहीं होता है। यौगिक में इन दोनों का अनुपात दो या दो से अधिक अनुपात फिक्स होता है। जैसे एग्जाम्पल है H two O, C O two, carbon dioxide, H two O, पानी। पानी में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात दो अनुपात एक का अनुपात है। अगर इनका अनुपात आप चेंज कर दें, हाइड्रोजन एक हो ऑक्सीजन दो, एक अनुपात दो में हो जाए, पानी कभी नहीं बनेगा, इनका अनुपात फिक्स होना चाहिए। कार्बन डाइऑक्साइड के साथ भी सेम ऐसे ही है। लेकिन मिश्रण में एक एग्जाम्पल सिंपल सा आप शरबत ले लीजिए, इसमें आप चीनी की क्वांटिटी कितना भी कम या ज़्यादा करिए तो बहुत होगा, ये आप ना दे सकते कि हल्का मीठा, बहुत ज़्यादा मीठा, लेकिन फिर भी वो बनेगा, शरबत ही बनेगा। तो ये मिश्रण है। तो इसी तरीके से वायु एक मिश्रण है, विभिन्न गैसों का एक मिश्रण है। इसमें नाइट्रोजन ऑक्सीजन 78 है, 79 भी हो सकता है, ऑक्सीजन 28 है, 23 भी हो सकता है, घट बढ़ सकता है। ठीक है, विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, वायु विभिन्न गैसों का मिश्रण है, मेनली ये समझते रहिए। अगला है, शुष्क वायु में नाइट्रोजन की मात्रा कितनी होती है? शुष्क वायु में नाइट्रोजन की मात्रा कितनी होती है? ऑप्शन आप सभी के सामने है। विकल्प यहाँ पे आपका कौन सा सही हो जाएगा? डी, 78%। वायुमंडल में nitrogen, oxygen, argon, carbon dioxide, neon, helium, ये सभी गैसें उपस्थित रहती हैं। शुष्क वायु में घनत्व के अनुसार सर्वाधिक मात्रा किसकी होती है? नाइट्रोजन की। कितना? 78.08% होती है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित नोबल गैसों में से कौन सी वायु में नहीं पाई जाती? कौन सी वायु में नहीं पाई जाती? हीलियम, आर्गन, रेडॉन, नियॉन। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, रेडॉन। अभी मैंने आपको बताया कौन कौन सी गैसें पाई जाती हैं। ठीक है, हीलियम पाई जाती है, आर्गन पाई जाती है, नियॉन पाई जाती है, लेकिन रेडॉन नहीं पाई जाती। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे, वातावरण में सर्वाधिक प्रतिशत है किसका? वातावरण में सर्वाधिक प्रतिशत किसका है?
ऑप्शन यहाँ पे आपका कौन सा सही होगा? ऑक्सीजन का, कार्बन डाइऑक्साइड का, नाइट्रोजन का, हाइड्रोजन का। विकल्प यहाँ पे आपका कौन सा सही होगा? वेरी गुड, ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, नाइट्रोजन का। अभी क्वेश्चन करवाया गया। कितना होता है इसका परसेंटेज कितना है? जल्दी से आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। और जितने भी स्टूडेंट अभी वीडियो को देख रहे हैं तो फास्ट रिप्लाई करिए, एकदम से एक्टिव होकर के एनर्जी के साथ एनर्जेटिक रहिए ना। अगर आप लोग 1dayexamtarget चैनल के साथ जुड़े हुए हैं तो आप में कुछ एनर्जी तो होनी ही चाहिए, एकदम से अच्छे लेवल की एनर्जी होनी चाहिए जो कि आपके लिए ज़रूरी है। इनएक्टिव फॉर्म में नहीं रहना बिल्कुल भी, एक्टिव रहिए, ठीक है। और ऑनेस्टी के साथ सारी रिप्लाई आप लोग कमेंट सेक्शन में देते रहिए, जिससे कि मुझे पता चल सके आप लोग चीटिंग बिल्कुल नहीं करते हैं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। नेक्स्ट है, हवा में जिस गैस की मात्रा सबसे अधिक है वह कौन सी है? कौन सी है? ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाता है डी, नाइट्रोजन। उत्तर एक ही है, क्वेश्चन डिफरेंट डिफरेंट है, आपको थोड़ा सा भी कंफ्यूजन ना हो इसीलिए सारे क्वेश्चन को मैंने इंक्लूड किया यहाँ पे, ठीक। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। नेक्स्ट है, यदि पृथ्वी पर पाई जाने वाली वनस्पतियां, पेड़ पौधे समाप्त हो जाएं तो किस गैस की कमी होगी? आपको बताना है यहाँ पे। ऑप्शन यहाँ पे आपका कौन सा सही होगा? कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन, जलवाष्प या ऑक्सीजन। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाएगा डी, ऑक्सीजन। देखिए पेड़ पौधे, ये जो वनस्पतियां अगर वो समाप्त हो जाती है तो किस गैस की कमी हो जाएगी? ऑक्सीजन की। क्यों? क्योंकि पेड़ पौधे फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया में कौन सी गैस बाहर निकालते हैं? ऑक्सीजन, और कार्बन डाइऑक्साइड गैस ये लोग लेते हैं। प्रकाश संश्लेषण, फोटोसिंथेसिस यानी कि पौधों के भोजन बनाने की प्रक्रिया, इसी के माध्यम से पौधे अपना भोजन बनाते हैं और इसमें कौन सी गैस यूज करते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड, और कौन सी गैस रिलीज होती है? ऑक्सीजन। तो जब पेड़ पौधे नहीं रहेंगे तो किस गैस की कमी होगी? ऑक्सीजन की, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य पेड़ पौधों का नहीं है? पेड़ पौधों का कार्य कौन सा नहीं है? कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण, ये आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण पौधे किस प्रक्रिया में करते हैं? तो यही है, अवशोषण का मतलब एब्जॉर्ब करना यानी कि ग्रहण करना। किस प्रक्रिया में करेंगे? फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया होगी, ठीक। अच्छा, शोर का अवशोषण आपको बताया गया ग्रीन मफलर का कॉन्सेप्ट। ग्रीन मफलर का कॉन्सेप्ट जो पौधे लगा दिए जाते हैं रोड के किनारे, तो इनकी ध्वनियों को क्या करते हैं? एब्जॉर्ब करते हैं। वायु का प्रदूषण, तो विकल्प आपका यहाँ पे सही हो जाएगा सी, वायु का प्रदूषण नहीं करते हैं। पेड़ पौधे कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण करके ऑक्सीजन मुक्त करते हैं। और विभिन्न क्षेत्रों में देखिए सड़कों के किनारे हरे वृक्षों की कतारें खड़ी करके ध्वनि प्रदूषण से बचा जा सकता है। और यहाँ पे देखिए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा सी, वायु प्रदूषण ये नहीं करते हैं, ये वायु प्रदूषण की रोकथाम में सहायता करते हैं ऑक्सीजन विमुक्त करके। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है, पर्यावरण अपकर्ष से क्या अभिप्राय है?
विकल्प यहाँ पे आपका कौन सा सही होगा? आपको दो से चार सेकंड का टाइम देते हैं जिससे कि आप लोग ऑप्शन सही से चूज कर पाएं। पर्यावरण अपकर्ष एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है डी, उपर्युक्त सभी। प्राकृतिक आवास का विनाश, जैव विविधता की हानि या प्राकृतिक संसाधनों के क्षरण होने से पर्यावरण को होने वाले नुकसान को पर्यावरण अपकर्ष कहते हैं। अपकर्ष का मतलब मेनली नुकसान से है, कुछ निगेटिव चीज, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, नेक्स्ट है, अपक्षय का विचार संबंधित है किससे? विकल्प आप सभी के सामने, जल्दी से आप लोग ऑप्शन चूज करिए, एकदम से फास्ट रिप्लाई होनी चाहिए, बहुत ही बढ़िया। ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, एक प्राकृतिक क्रिया जो चट्टानों को सूक्ष्म कणों में विभक्त करती है। अपक्षय चट्टानों की टूट फूट की वह क्रिया है जिसके अंतर्गत चट्टानें विघटन और वियोजन द्वारा ढीली पड़कर अपने स्थान पर ही बिखर कर रह जाती हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, नेक्स्ट है, निम्न में से किस एक का संबंध पर्यावरणीय सुरक्षा से नहीं है? पर्यावरणीय सुरक्षा से किसका संबंध नहीं है? धारणीय विकास, गरीबी कम करना, वातानुकूलन, कागज के थैलों का प्रयोग। ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाता है बी, गरीबी कम करना। गरीबी कम करना पर्यावरणीय सुरक्षा से संबंधित नहीं है। ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाएगा बी। सतत विकास लक्ष्य 2017 के सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान है? आपको बताना है यहाँ पे। विकल्प आप सभी के सामने, तो जल्दी से आप लोग रिप्लाई करिए। ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाता है ए, 116वां स्थान। सतत विकास लक्ष्य सूचकांक 2017 में प्रथम स्थान पर कौन था? स्वीडन था। इसका स्कोर कितना था? 85.6 था और भारत 116वें स्थान पर था। और सतत विकास लक्ष्य सूचकांक 2018 में स्वीडन, स्वीडन ही प्रथम स्थान पर था और भारत कितने स्थान पर? 112वें स्थान पर। स्कोर कितना था इसका? इंडिया का 59.1 और स्वीडन का 2018 में 85.0 था। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, नेक्स्ट है। नेक्स्ट है धारणीय कृषि, सस्टेनेबल एग्रीकल्चर का अर्थ क्या है? विकल्प आप सभी के सामने, आपको 2 से 4 सेकंड का टाइम देंगे जिससे आप लोग ऑप्शन सही से पढ़ सकें, केयरफुली रिप्लाई कर सकें। तो जल्दी से आप लोग रिप्लाई करिए कमेंट सेक्शन में। वेरी गुड, यहाँ पे हमारा ऑप्शन सही हो जाता है सी, भूमि का इस प्रकार प्रयोग की उसकी गुणवत्ता अक्षुण्ण बनी रहे, उसकी गुणवत्ता को नुकसान ना पहुंचे। सिंपल सी डेफिनेशन है, सिंपल सी लैंग्वेज में आप लोग ये सुन सकते हैं। धारणीय कृषि का अर्थ है कि पर्यावरण को बिना नुकसान पहुंचाए हुए भूमि का इस प्रकार प्रयोग की उसकी गुणवत्ता लंबी समय तक बनी रहे।
धारणीय कृषि, सस्टेनेबल एग्रीकल्चर, इसका मतलब है कि हमेशा इसकी गुणवत्ता को मेंटेन किए रहे, हमेशा वो मेंटेन रहे, बिगड़े नहीं, सस्टेनेबल, ठीक है। अगला है, राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान नीरी कब और कहाँ स्थापित किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत पूछा जाता है, आप लोग मार्क कर लीजिएगा। विकल्प यहाँ पे आपका कौन सा सही होगा? देखिए यहाँ पे पूछा जा रहा है कब और कहाँ पर स्थापित किया गया, क्वेश्चन आपको करवा चुके हैं। ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाता है बी, 1958 में, कहाँ पर? नागपुर में। राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान NEERI, N E E R I, इसका full form national environmental engineering research institute. अगले क्वेश्चन पे आते हैं, नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन एन, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है एन ई ए से आशय है, एन ई ए का फुल फॉर्म आपको बताना है, जल्दी से आप लोग ऑप्शन चूज करिए। National enquiry act, national environment authority, national examination agency, national event association. विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाएगा कौन सा? B, national environment authority. जबकि इसका पूरा नाम क्या है? इसका पूरा नाम है एन ई ए ए, राष्ट्रीय पर्यावरण अपीलीय प्राधिकरण। N E A, N E A A, इसका गठन वन व पर्यावरण मंत्रालय के द्वारा किया गया है। किसके द्वारा किया गया है? ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। किसके द्वारा? वन व पर्यावरण मंत्रालय के द्वारा किया गया है। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय कहाँ पर अवस्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जिनेवा में, रोम में, सिडनी में, टोक्यो में। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाते हैं जिनेवा में। तो जितने भी स्टूडेंट अभी वीडियो को लाइव देख रहे हैं या ऑफलाइन देख रहे हैं, जल्दी जल्दी से आप लोग वीडियो को लाइक करिए। जितने भी स्टूडेंट हैं हंड्रेड परसेंट पूरा लाइक और एक शेयर जरूर करते रहिए। तो चलिए क्वेश्चन पे आ जाइए आप सभी लोग। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है जिनेवा में। विश्व मौसम विज्ञान संगठन डब्ल्यू एम ओ संयुक्त राष्ट्र की एक विशेषज्ञ एजेंसी है जो पृथ्वी के वायुमंडल की दशा और व्यवहार का अध्ययन करती है। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? जिनेवा में, स्विट्जरलैंड में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, यूएनईपी का मुख्यालय कहाँ पर अवस्थित है? यूएनईपी इसका मुख्यालय कहाँ पर है? यूएनईपी, जल्दी से आप लोग रिप्लाई करिए। वेरी गुड, यहाँ पे आपका ऑप्शन सही हो जाता है हम्म सी, नैरोबी में। इसका फुल फॉर्म क्या होगा? यूएनईपी का फुल फॉर्म आपको कमेंट सेक्शन में रिप्लाई करना है जल्दी से। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में सर्वप्रथम भारत में सर्वप्रथम एक समुद्री सेंचुरी जिसकी सीमाओं के अंतर्गत प्रवाल भित्तियां, मोलस्का, डॉल्फिन, कछुए और अनेक प्रकार के समुद्री पक्षी हैं, स्थापित किया गया। कहां पर? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, कच्छ की खाड़ी में। सर्वप्रथम समुद्री सेंचुरी कच्छ की खाड़ी में स्थापित की गई, जिसमें डॉल्फिन, जिसमें ये डॉल्फिन, मोलस्का, कछुआ आदि अनेक प्रकार के समुद्री जीव संरक्षित किए गए। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, नेक्स्ट है, चिनार वन्य जीव विहार कहाँ पर स्थित है? चिनार वन्य जीव विहार कहाँ पर स्थित है? जम्मू कश्मीर, केरल, सिक्किम में, तमिलनाडु। ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाता है बी, केरल में। चिनार वन्य जीव विहार केरल राज्य में स्थित है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, तमिलनाडु का पक्षी विहार अवस्थित है कहाँ पर? ऑप्शन आपका यहाँ पे कौन सा सही होगा? तमिलनाडु का पक्षी विहार, विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है कारीकिली में। तमिलनाडु का पक्षी विहार वेदांग थंगल, कहाँ पर? वेदांग थंगल, वेदांग थंगल और कारीकली में अवस्थित है। अगले क्वेश्चन पे, विश्व का सबसे बड़ा वानस्पतिक उद्यान कहाँ पर स्थित है? विश्व का सबसे बड़ा वानस्पतिक उद्यान कहाँ पर स्थित है? आप लोग जल्दी से कमेंट सेक्शन में रिप्लाई कीजिए। विश्व का पूछा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा। ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाता है क्यू, इंग्लैंड में। इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जान लेते हैं। इंग्लैंड के क्यू स्थित रॉयल बोटैनिक गार्डन की स्थापना कब हुई थी? 1759 में हुई थी। इसे वर्ष 2003 में, कब? 2003 में यूनेस्को विश्व विरासत स्थल घोषित किया गया था। इसमें पौधों की संख्या चालीस हजार से अधिक, इसकी पौधों की चालीस हजार से अधिक प्रजातियां हैं यहाँ पे, और यह विश्व का सबसे बड़ा वानस्पतिक उद्यान है, बोटैनिकल गार्डन। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस मनाया जाता है। ये क्वेश्चन आपसे मैंने पूछा भी था, अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस कब मनाया जाता है? देखिए अंतर्राष्ट्रीय कैसे लिखा जाता है, आपका हिंदी का एक क्वेश्चन तैयार हो जाता है कि अंतर्राष्ट्रीय कैसे लिखा जाएगा। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन कौन सा सही होगा? विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है बी, 29 जुलाई को। वन्य प्राणी बाघ की स्थिति के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस 29 जुलाई को प्रति वर्ष मनाया जाता है। प्रत्येक वर्ष 29 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस के रूप में मनाए जाने का निर्णय 2010 में आयोजित 2010 में आयोजित सेंट पीटर्सबर्ग बाघ सम्मेलन में किया गया। ध्यान दीजिएगा, जो साथ में पॉइंट बताते हैं आपके क्वेश्चन से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। मान लीजिए क्वेश्चन नहीं पूछा गया डायरेक्टली, साथ में जो पॉइंट बता रहे हैं वो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो सब कुछ आपको ध्यान से सुनना है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, नेक्स्ट है, सरकार की बाघ परियोजना का उद्देश्य क्या है? सरकार की जो बाघ परियोजना चलाई जा रही है उसका उद्देश्य क्या है? विकल्प आप सभी के सामने। ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाता है। बाघ की आदतों को, आदतों का अध्ययन ये नहीं है। विभिन्न प्रजातियों के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी एकत्रित करना ये भी नहीं है। भारतीय बाघ को समाप्त होने से बचाना मुख्य उद्देश्य इस बाघ परियोजना का यही है कि जो बाघ की प्रजातियां विलुप्त प्राय होने को हैं, इनकी समस्या को देखते हुए इनके संरक्षण के लिए सरकार ने कब अप्रैल 1973 में 1973 में बाघ परियोजना प्रोजेक्ट टाइगर प्रारंभ किया, जिसका उद्देश्य है बाघ को समाप्त होने से बचाना। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, नेक्स्ट है। अभी मैंने आपको पॉइंट भी बताया, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कब प्रारंभ किया गया? 1970, 73, 81, 84। विकल्प यहाँ पे आपका कौन सा सही होगा? अभी मैंने आपको बताया 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर प्रारंभ किया गया। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के लिए, निम्नलिखित निम्नलिखित ऊर्जा में से कौन सी जैविक मात्रा में सर्वाधिक उपयोग की जाती है? आपको बताना है यहाँ पे परमाणु ऊर्जा, सौर ऊर्जा, भूउष्मीय ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है बी, सौर ऊर्जा। सौर ऊर्जा जैविक मात्रा में सर्वाधिक उपयोग की जाती है। सूर्य से मिलने वाला प्रकाश और उष्मा पृथ्वी पर जीवन के अस्तित्व के लिए आवश्यक है। देखिए, सौर ऊर्जा जहाँ पौधों के लिए प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक है, पौधे प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया द्वारा अपना भोजन बनाते हैं और वही भोजन जीव जंतु भी खाते हैं, तो सबसे ज्यादा जैविक मात्रा में सर्वाधिक कौन सी ऊर्जा उपयोग की जाती है? सौर ऊर्जा। और साथ ही साथ में यह वैकल्पिक ऊर्जा का भी बहुत बड़ा स्रोत है। फोटोवोल्टाइक तकनीकी के द्वारा सूर्य के प्रकाश को सौर ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं, नेक्स्ट है, निम्नलिखित ईंधनों में से कौन सा न्यूनतम पर्यावरणीय प्रदूषण उत्पन्न करता है? आपको बताना है यहाँ पे डीजल, कोयला, हाइड्रोजन, मिट्टी का तेल या केरोसिन। ये सभी जीवाश्म ईंधन है, तो इन सभी से प्रदूषण बहुत उत्पन्न होता है। ऑप्शन आपके यहाँ पे सही हो जाता है सी, हाइड्रोजन से पर्यावरणीय प्रदूषण बहुत कम उत्पन्न होता है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन एक द्वितीयक प्रदूषक नहीं है? द्वितीयक प्रदूषक पूछा जा रहा है कि नहीं है। ऑप्शन यहाँ पे आपका कौन सा सही होगा? P A N, peroxy acetyl nitrate, smog, sulphur dioxide, ozone. विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, सल्फर डाइऑक्साइड। ध्यान दीजिएगा, वे वायु प्रदूषक जो प्रदूषक स्रोत से सीधे वायु में मिल जाते हैं, जैसे उत्पन्न हुए डायरेक्टली ये वायु में मिल जाते हैं, कोई बीच में अभिक्रिया नहीं होती है, तो ये प्राथमिक प्रदूषक कहलाते हैं। जैसे carbon monoxide, carbon dioxide, sulphur dioxide, ये सभी। जबकि ऐसे प्रदूषक जो प्राथमिक वायु प्रदूषकों के साथ, जो प्राथमिक वायु प्रदूषकों और साधारण वातावरणीय पदार्थों की क्रिया के फलस्वरूप उत्पन्न होते हैं, द्वितीय वायु प्रदूषक के नाम से जाने जाते हैं। जैसे इसमें आपको एग्जाम्पल में बताते हैं, द्वितीय वायु प्रदूषक में पी ए एन, आपको मैंने अभी बताया पेरोक्सी Acetyl, T Y L, acetyl nitrate, ठीक है, हाँ, पेरोक्सी एसिटाइल नाइट्रेट, ओजोन, ठीक, और स्मॉग, ये सभी द्वितीयक वायु प्रदूषक हैं। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, नेक्स्ट है, निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन सा एक वायु प्रदूषण के जैविक सूचक का कार्य करता है? Lichen, fern, money plant, अमरबेल। विकल्प यहाँ पे आपका कौन सा सही होगा? ए, लाइकेन। लाइकेन, जहां पर देखिए लाइकेन क्या है, लाइकेन पेड़ों की छालों पर उगे हुए होते हैं, ये मेनली प्लांट का एग्जाम्पल है। इसमें लाइकेन का निर्माण कैसे होता है? शैवाल और कवक के द्वारा होता है। शैवाल और कवक, एल्गी और फंजाई, शैवाल, एल्गी, कवक, फंजाई। तो यहाँ पे देखिए शैवाल, ये दोनों साथ साथ रहते हैं। ये किसका एग्जाम्पल है? सहजीविता का। कवक, कवक इसको जल और खनिज लवण ये प्रदान करता है शैवाल को। शैवाल भोजन बना करके, क्योंकि इसमें हरित लवक पाया जाता है, क्लोरोप्लास्ट, तो ये भोजन बना करके कवक को देती है। तो इस तरीके से सहजीविता का ये एग्जाम्पल है, इनका सहजीवन है, चलता रहता है, एक दूसरे की हेल्प करते रहते हैं। तो ये सबसे ज्यादा वायु प्रदूषण के प्रति सबसे ज्यादा संवेदनशील होते हैं। जहां पे वायु प्रदूषण है ये नहीं पाए जाते। और वायु प्रदूषण में भी सबसे ज्यादा किस गैस के लिए? तो सल्फर डाइऑक्साइड के लिए सबसे ज्यादा संवेदनशील होते हैं। तो लाइकेन प्रदूषण के जैविक सूचक का कार्य करता है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, वाहनों में पेट्रोल के जलने से निम्न धातु वायु को प्रदूषित करती है। ऑप्शन यहाँ पे आपका कौन सा सही होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आइए जल्दी से। तो अभी जितने भी स्टूडेंट हमारे वीडियो को देख रहे हैं, जल्दी से फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक और शेयर करिए। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए ऑनेस्टी के साथ, जितने भी स्टूडेंट देख रहे हैं बिना चीटिंग के। चलिए वेरी गुड, आ जाते हैं क्वेश्चन पे। Mercury, cadmium, lead, carbon dioxide, इनमें से कोई नहीं। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, लेड। वाहनों में पेट्रोल के जलने से लेड धातु उत्सर्जित होती है जो वायु को प्रदूषित करती है। लेड को इंजन में नॉकिंग रोकने के लिए प्रयुक्त किया जाता है। नॉकिंग रोकने के लिए प्रयुक्त किया जाता है। आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है। लेड एक वायु प्रदूषक है जिससे कई गंभीर बीमारियां हो जाती है। स्वास्थ्य के मतलब स्वास्थ्य के दृष्टि से ये अच्छा नहीं होता है। लेड बच्चों के दिमाग के विकास में बाधा पहुंचाता है, उनके बुद्धि लेवल को, आईक्यू को घटाता है और वयस्कों में हृदय व श्वसन संबंधी बीमारियों को भी उत्पन्न करता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, इंडोर वायु प्रदूषण का सर्वाधिक महत्वपूर्ण प्रदूषक है कौन सा? विकल्प यहाँ पे आपका कौन सा सही होगा जल्दी से बताइए। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है D radon gas. Indoor वायु प्रदूषण का सर्वाधिक महत्वपूर्ण प्रदूषक रेडॉन गैस है। रेडॉन एक रंगहीन, गंधहीन, रेडियो एक्टिव अक्रिय गैस है। रेडॉन गैस रेडियम से उत्सर्जित होती है। किससे? रेडियम से ये उत्सर्जित होती है। रेडॉन गैस से फेफड़े का कैंसर, लंग कैंसर और रक्त कैंसर होने की संभावना होती है। घरेलू गतिविधियों के कारण उत्पन्न होने वाले वायु प्रदूषण को घरेलू वायु प्रदूषण कहा जाता है। रेडॉन गैस मृदा से प्राकृतिक रूप से निकलती है। ध्यान दीजिएगा, जितने पॉइंट हम आपको बताते चल रहे हैं साथ साथ में सारे पॉइंट आपके इंपॉर्टेंट है। शहरों में वातायन की कमी के कारण घरों में इकट्ठा होकर यह गैस फेफड़ों के कैंसर को जन्म देती है। तो इंडोर वायु प्रदूषण का सर्वाधिक महत्वपूर्ण प्रदूषक कौन सा है? रेडॉन गैस है। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। नेक्स्ट हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सिगरेट के धुएं में मुख्य प्रदूषक है कौन कौन से? कार्बन मोनोऑक्साइड व डाइऑक्सिन, कार्बन मोनोऑक्साइड व निकोटीन, कार्बन मोनोऑक्साइड व बेंजीन, डाइऑक्सिन व बेंजीन। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है कार्बन मोनोऑक्साइड व बेंजीन। ऑप्शन आपका यहाँ पे सही हो जाता है सी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा या से अम्ल वर्षा के लिए उत्तरदायी? कौन सी गैस? कार्बन डाइऑक्साइड नहीं, कार्बन मोनोऑक्साइड बिल्कुल नहीं, प्रोपेन एकदम से नहीं है, नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है डी, नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड। ठीक है, देखिए अम्ल वर्षा के लिए जैसे वायु प्रदूषण होता है तो वायु प्रदूषण के बाद ये नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर के ऑक्साइड वायुमंडल में मौजूद है। नाइट्रस ऑक्साइड N two O और सल्फर डाइऑक्साइड S O two. वर्षा हो रही है तो वर्षा में वर्षा की बूंदें एच टू ओ, तो एच टू ओ जब एन टू ओ से मिलता है नाइट्रस ऑक्साइड से और एच टू ओ जब सल्फर डाइऑक्साइड से मिलता है तो ये जब एच टू ओ पानी नाइट्रस ऑक्साइड से मिलता है तो क्या बनाता है? H N O three nitric अम्ल बना लेता है। यहाँ पे अम्ल हुआ कि नहीं? अम्ल बना। फिर उसके बाद एस ओ टू से जब मिलता है तो ये सल्फ्यूरिक अम्ल बना लेता है H two S O four. यही अम्ल एच एन ओ थ्री और H two S O four nitric अम्ल और सल्फ्यूरिक अम्ल धरती पर गिरते हैं किसके रूप में? अम्ल के रूप में। इसी को कहा जाता है अम्ल वर्षा। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन सा है? अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे निम्नलिखित में से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से कौन एक वायु प्रदूषण से संबंधित नहीं है? स्मॉग, अम्ल वर्षा, यूट्रोफिकेशन, एस्बेस्टोसिस। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाएगा सी, यूट्रोफिकेशन। ये सभी वायु प्रदूषण से संबंधित है। स्मॉग हुआ, अम्ल वर्षा, एस्बेस्टोसिस। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, यूट्रोफिकेशन। यूट्रोफिकेशन को हिंदी में कहते हैं सुपोषण।
एक चीज आपको और बता देते, कॉन्सेप्ट थोड़ा सा आपका क्लियर हो जाता है, यहाँ से आपके कई क्वेश्चन तैयार होंगे। जब तक आप कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर करेंगे आपके क्वेश्चन ऐसे रट रट के भेजे में घुसेगा ही नहीं। तो यहाँ पे देखिए, जल में पोषक, जब पोषण तत्वों की अधिकता हो जाती है, इससे जीव कैसे प्रभावित होते हैं। कोई भी चीज़ अधिक हो रही है वो भी अच्छी चीज़ें, जैसे पोषक तत्वों की कमी हो रही है तब तो कुछ बात समझ आए, अधिकता से क्या प्रभाव पड़ सकता है। देखिए ध्यान से, जल में जब जैविक और अजैविक दोनों प्रकार के पोषक तत्वों की वृद्धि हो जाती है, यहाँ पे जैविक भी और अजैविक भी दोनों तत्वों की, दोनों प्रकार के पोषक तत्वों की वृद्धि हो जाती है, तो ऐसी कंडीशन को कहते हैं सुपोषण। अत्यधिक पोषक तत्वों की उपस्थिति के कारण से शैवालों का, जो पानी में शैवाल रह रहे होते हैं एल्गी, उनका विकास तेजी से होने लगता है, शैवालों का विकास तेजी से होने लगता है। इसे क्या कहते हैं? एल्गल ब्लूम कहते हैं, शैवाल ब्लूम, एल्गल ब्लूम। ये पूरे पानी की सतह को आच्छादित कर लेते हैं, साथ साथ में और भी जलीय पौधे विकसित होने लगते हैं। पोषण पा करके पोषक तत्व जब उन्हें मिलता है तो और भी विकसित होने लगते हैं। तो एक तरीके से पूरे पानी को ऊपर की जो सतह है उसको पूरी तरीके से वो आच्छादित कर लेते हैं। जब ये यहाँ पे बढ़ रहे हैं तो इनके श्वसन के लिए ऑक्सीजन चाहिए होती है। ये श्वसन के लिए ऑक्सीजन कहाँ से लेंगे? शैवाल वगैरह वही पानी से लेने लगते हैं। पानी से लेने लगेंगे तो ऑक्सीजन का अधिक से अधिक उपयोग कर लेते हो, पानी में ऑक्सीजन की क्या हो जाती है? ऑक्सीजन की पानी में कमी हो जाती है। तो जलाशय में जलीय जंतु ऑक्सीजन के अभाव में मरने लगते हैं। इस प्रकार से सुपोषण के कारण, यूट्रोफिकेशन के कारण क्या हो जाता है? जैव प्रजातियों की विविधता नष्ट होना शुरू हो जाती है, वे नष्ट होने लगते हैं, मरने लगते हैं, उनकी संख्या कम होने लगती है। इस तरीके से ये अफेक्ट पहुंचाते हैं। बात समझ में आ रही है? अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, नेक्स्ट है, गंगा नदी में बीओडी सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है, कहाँ पर? बीओडी बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, मैंने एक बार आपको बताया डिटेल में, BOD dissolve oxygen, COD chemical oxygen demand, ये सारी चीजें मैंने कॉन्सेप्ट आपको बता दिया, सब कुछ क्लियर कर दिया। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है बी, कानपुर एवं इलाहाबाद के मध्य। बीओडी की सर्वाधिक मात्रा गंगा नदी में कानपुर और इलाहाबाद के मध्य, इलाहाबाद का नाम अब क्या हो गया? प्रयागराज के मध्य पाया जाता है। कानपुर से गंगा नदी में भारी मात्रा में प्रदूषित पदार्थ डाले जाते हैं, इसकी वजह से वहां पे क्या है? बीओडी ज्यादा है। जहां पे बीओडी ज्यादा है यानी कि बीओडी अधिक है, उसका मत-, इसका मतलब क्या है? वहां पे प्रदूषण की मात्रा बहुत ज्यादा है। बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, अपने प्रदूषकों के कारण निम्न में से कौन सी नदी जैविक मरुस्थल कहलाती है? बहुत ही बढ़िया सा क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पूछा जाता है खूब। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पे, जितने भी क्वेश्चन लिए गए सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यमुना, पेरियार, दामोदर, महानदी, विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, दामोदर नदी।
दामोदर नदी झारखंड के खमार पठार से निकल करके हुगली में मिलती है। कहाँ से निकलती है? झारखंड के खमार पठार से निकलती है और हुगली में मिल जाती है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। इसे जैविक मरुस्थल कहा जाता है, बायोलॉजिकल डिजर्ट कहा जाता है। मेनली ये कोयला खदान और औद्योगिक क्षेत्रों से प्रवाहित होती है, तो सारा कचरा इसी में फेंक दिया जाता है और इसी वजह से बहुत ही ज़्यादा प्रदूषित हो गई है, इसीलिए इसे बायोलॉजिकल डिजर्ट कहा जाता है, जैविक मरुस्थल। अगले क्वेश्चन, कौन सा भारतीय वैज्ञानिक यूनेप द्वारा फादर ऑफ इकोनॉमिक इकोलॉजी अभिमत है? किसी उपाधि दी गई है? विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है एम एस स्वामीनाथन को। प्रख्यात कृषि वैज्ञानिक एम एस स्वामीनाथन को संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनईपी द्वारा फादर ऑफ इकोनॉमिक इकोलॉजी की उपाधि दी गई है। इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में प्रथम बायोटेक पार्क स्थापित किया गया है। उत्तर प्रदेश में, ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा। एग्जाम उत्तर प्रदेश का है तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। उत्तर प्रदेश में प्रथम बायोटेक पार्क स्थापित किया गया कहाँ पर? विकल्प यहाँ पे आपका कौन सा सही होगा? आगरा में, इलाहाबाद में, लखनऊ में, वाराणसी। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, लखनऊ में। उत्तर प्रदेश में बायोटेक्नोलॉजी पार्क की स्थापना कहाँ पर की गई? लखनऊ में की गई। इसकी नींव कब रखी गई थी? 21 मई, 21 मई 2003 को। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, सुनामी की उत्पत्ति किसके द्वारा होती है? पृथ्वी की ऊपरी परत के सिकुड़ने से, चक्रवातों से, समुद्र के भीतर उत्पन्न होने, होने वाले भूकंप से। ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाएगा सी, समुद्र के भीतर उत्पन्न होने, होने वाले भूकंप से सुनामी की उत्पत्ति होती है। सुनामी तरंग नहीं बल्कि तरंगों की श्रृंखला होती है। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत का राष्ट्रीय जलीय प्राणी है? आपको क्वेश्चन करवा चुके हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, गंगा की डॉल्फिन। केंद्रीय पर्यावरण एवं वन मंत्रालय ने गंगा नदी में पाए जाने वाले डॉल्फिन को राष्ट्रीय जलीय प्राणी के रूप में अधिसूचित कब किया? कब अधिसूचित किया? 18 मई 2010 को। 18 मई 2010 को केंद्रीय पर्यावरण एवं वन मंत्रालय ने गंगा नदी में पाए जाने वाले डॉल्फिन को राष्ट्रीय जलीय प्राणी के रूप में अधिसूचित किया था। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं।
मौसम विज्ञान संबंधी प्रेक्षण के लिए निम्न में से किसको गुब्बारों को भरने में उपयोग में लाया जाता है? Oxygen, carbon dioxide, methane, helium. विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाएगा डी, हीलियम। हीलियम एक अक्रिय गैस है, साथ साथ में ये आज्वलनशील भी है, इसीलिए इसका उपयोग मौसम विज्ञान संबंधी प्रेक्षण के लिए गुब्बारों को भरने में करते हैं। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। मानवीय जनसंख्या के श्रेष्ठतर जीवन यापन के लिए निम्न में से कौन सा कदम सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? वनारोपण करना, खनन कार्य पर रोक, वन्य जंतुओं का संरक्षण, प्राकृतिक संसाधनों के प्रयोग को कम करना। सर्वाधिक महत्वपूर्ण पूछा जा रहा है तो चारों विकल्प में से जो बेटर हो, लगभग लगभग सभी विकल्प कभी कभी सही हो जाते हैं, लेकिन सबसे जो बढ़िया विकल्प होता है वो हमें चूज करना होता है। तो विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाएगा ये वनारोपण। मानव के श्रेष्ठतर जीवन यापन के लिए शुद्ध वातावरण और जलवायु पहली प्राथमिकता है। तो शुद्ध वातावरण के लिए क्या करेंगे आप? सबसे पहले वनारोपण बहुत जरूरी है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगर किसी क्षेत्र का हैंड अगर किसी क्षेत्र का लैंडसेट, यहाँ पे देखिए इंग्लिश सही है, लैंडसेट आंकड़ा आज मिला है तो इसके पश्चिम में स्थित क्षेत्र का आंकड़ा कब उपलब्ध होगा? ऑप्शन यहाँ पे आपका कौन सा सही होगा? विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है उसी समय स्थानीय समय के अनुसार कुछ दिनों बाद। लैंडसेट उपग्रह से यदि किसी क्षेत्र का आंकड़ा आज मिलता है तो उसके पश्चिम में स्थित क्षेत्र का आंकड़ा एक सप्ताह बाद उपलब्ध होगा। यहाँ पे उसी दिन नहीं होगा, दूसरे दिन नहीं होगा, तो यहाँ पे होगा लगभग एक सप्ताह के बाद उपलब्ध होता है। तो विकल्प इसी के अकॉर्डिंग उसी के नियर अबाउट सही है। उसी समय स्थानीय समय के अनुसार कुछ दिनों बाद मिली, एक सप्ताह बाद उपलब्ध होगा। अगले क्वेश्चन पे आ जाता है, नेक्स्ट है, निम्न में से किसे डायनासोर्स का कब्रिस्तान कहा जाता है? किसे डायनासोर्स का कब्रिस्तान कहा जाता है? चीन, मोंटाना, अर्जेंटीना, ब्राजील। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है बी, मोंटाना। पश्चिम, यहाँ पे देखिए उत्तर आपका मोंटाना सही होता है। पश्चिमी अमेरिका में स्थित राज्य है मोंटाना, इसको डायनासोर्स का कब्रिस्तान कहा जाता है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, नेक्स्ट है समुद्री पार्क, समुद्री राष्ट्रीय पार्क स्थित है कहाँ पर? समुद्री राष्ट्रीय पार्क कहाँ पर स्थित है? कच्छ की खाड़ी में, सुंदरवन, चिल्का झील में, उपर्युक्त में से कहीं पर भी नहीं। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है कच्छ की खाड़ी में। समुद्री राष्ट्रीय पार्क गुजरात के कच्छ की खाड़ी में स्थित है। इसकी स्थापना कब हुई थी? वर्ष 1982 में की गई थी। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं, नेक्स्ट है भितरकनिका, जिसे अभी हाल ही में विश्व धरोहर स्थल की सूची में सम्मिलित किया गया, कहाँ पर स्थित है? आंध्र प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, ओडिशा में, पश्चिम बंगाल में। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, ओडिशा में।
भितरकनिका उच्च जैव विविधता वाला मैंग्रोव नम भूमि क्षेत्र है। इसे यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल सूची में कब सम्मिलित किया गया? इसे 26 मई 26 मई 2009 को यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल सूची में सम्मिलित करने हेतु प्रस्तुत किया गया था। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे मेगा डाइवर्स देश के रूप में जाना जाता है? बहुत ही बढ़िया सा क्वेश्चन है। विकल्प यहाँ पे आपका कौन सा सही होगा? New Zealand, Australia, Nepal, Austria. चलिए यहाँ पे कुछ भी आप लगाइए, ऑस्ट्रिया। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है बी, ऑस्ट्रेलिया ही। उत्तर आप लोग ध्यान से जानते रहिए। मेगा डाइवर्स ऐसे देशों का समूह है जहाँ पृथ्वी की अधिकांश प्रजातियां पाई जाती हैं, इसलिए इन देशों को अत्यधिक जैव विविध माना जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है, यहाँ पे देखिए ऑस्ट्रेलिया है, चीन भी आता है, दक्षिण अफ्रीका भी आता है, अमेरिका और भारत भी शामिल है। तो विकल्प के अकॉर्डिंग आपको चूज करना है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है, देश में विंटर लाइन की प्राकृतिक परिघटना किस नगर में दृश्यमान होती है? शिमला, दार्जिलिंग, मसूरी, नैनीताल। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, मसूरी। देश में विंटर लाइन की प्राकृतिक परिघटना मसूरी में दृश्यमान होती है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। विंटर लाइन में क्या होता है? पीला, लाल, नारंगी, बैंगनी एवं चमकीले लाल रंगों का सम्मिश्रण होता है। ये मेनली ये परिघटना शाम के समय सूर्य के अस्त होने पर दृश्यमान होती है। इसके अलावा आप स्विट्जरलैंड के कुछ क्षेत्रों में भी विंटर लाइन घटना देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे, मेधा पाटकर का नाम किस आंदोलन के साथ जुड़ा हुआ है? मेधा पाटकर का नाम किस आंदोलन के साथ जुड़ा हुआ है? चिपको आंदोलन, नर्मदा बचाओ आंदोलन, नक्सलवादी आंदोलन, इनमें से कोई नहीं। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाएगा बी, नर्मदा बचाओ आंदोलन से मेधा पाटेकर का नाम संबंधित है। खूब पूछा जाता है। भारत में रैली फॉर वैली प्रोग्राम का आयोजन निम्न में से किस एक समस्या को उजागर करने के लिए किया गया था? पर्यावरण विकास, जैव विविधता, विस्थापितों के पुनर्वास की समस्या, कृषि भूमि की क्षति। ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, विस्थापितों के पुनर्वास की समस्या को उजागर करने के लिए। रैली फॉर वैली प्रोग्राम का आयोजन नर्मदा नदी घाटी में विस्थापन की समस्या से जूझ रहे विस्थापितों के पुनर्वास से संबंधित था। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे, अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? उत्तर आपका यहाँ पे कौन सा सही होगा? 20 अप्रैल, 5 जून, 22 अप्रैल, 3 मार्च। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, 22 अप्रैल।
अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को मनाया जाता है। 2018 में इस दिवस का मुख्य विषय क्या था? थीम, प्लास्टिक प्रदूषण को समाप्त करो, एंड प्लास्टिक पोल्यूशन। 2019 में क्या था हम बता चुके हैं, आप लोग जल्दी से कमेंट सेक्शन में रिप्लाई करके बताइएगा। 2019। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है, आपको कुछ दिवस के बारे में बता देते हैं। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? 5 जून को। ये क्वेश्चन खूब पूछा जाता है, ये सभी एग्जाम का पर्यावरण का अगर क्वेश्चन आ रहा है इन लोगों का फेवरेट क्वेश्चन हो जाता है, पेट क्वेश्चन है। 5 जून जरूर पूछेंगे। विश्व वानिकी दिवस 21 मार्च को, विश्व वानिकी दिवस 21 मार्च को। विश्व पर्यावास दिवस अक्टूबर का प्रथम सोमवार होता है। विश्व ओजोन दिवस 16 सितंबर। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। नेक्स्ट है 16 सितंबर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत के प्रधानमंत्री ने स्वच्छ भारत अभियान आधिकारिक रूप से कब प्रारंभ किया? गणतंत्र दिवस पर गणतंत्र दिवस, स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्र दिवस, गांधी जयंती, पर्यावरण दिवस। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, गांधी जयंती। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2 अक्टूबर 2014, कब 2 अक्टूबर 2014 को गांधी जयंती के अवसर पर स्वच्छ भारत अभियान को आधिकारिक तौर पर लॉन्च किया। इस अभियान का उद्देश्य था कि वर्ष 2019 में गांधी के जन्म की 150वीं वर्षगांठ तक स्वच्छ भारत के उनके सपने को पूरा करना। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। नेक्स्ट है, ग्लोबल 500 पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं किसके लिए? ग्लोबल 500 पुरस्कार किसके लिए प्रदान किए जाते हैं? जनसंख्या नियंत्रण के लिए, आतंकवाद के विरुद्ध अभियान के लिए, पर्यावरण प्रतिरक्षा के लिए, मादक पदार्थों के विरुद्ध अभियान के लिए। वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया ऑप्शन आपका सही हो जाता है सी, पर्यावरण प्रतिरक्षा के लिए। जितने भी स्टूडेंट अब अभी हमारे लाइव या ऑफलाइन, ऑनलाइन या ऑफलाइन लाइव, जो भी जितने भी स्टूडेंट वीडियो को देख रहे हैं तो जल्दी जल्दी से एक बार आप सभी लोग वीडियो को लाइक और दोस्तों में शेयर कर दीजिए फटाफट से, एक लाइक और एक शेयर। चलिए कॉन्सेंट्रेट हो जाइए क्वेश्चन की तरफ। आपकी लाइक से हमें एनर्जी मिलता है, हमारा भी कॉन्फिडेंस बढ़ता है। आपका लाइक हमारे लिए पावर बूस्टर की तरह काम करता है और आप शेयर करते रहेंगे तो सभी तक ये जानकारी पहुंचेगी, सभी लोग ज्ञान पा सकेंगे। अगर हम एक के लिए कर रहे हैं तो सभी लोगों के लिए हो जाएगा। आप ही लोग कर सकते हैं, शेयर करते रहिए, लाइक करते रहिए। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, तो फ्रेंड्स यहाँ पर हो जाते हैं हमारे पूरे 55 क्वेश्चंस कंप्लीट। आप लोगों को कैसे लगे? हमेशा की तरह आप लोग अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा, आपके फीडबैक का हमें बेसब्री से इंतजार रहेगा, तो वेट करते रहेंगे। जल्दी जल्दी से आप लोग कमेंट सेक्शन में रिप्लाई जरूर कीजिएगा। और अब चल चलते हैं आज के अपने सवाल की तरफ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे, उत्तर प्रदेश में प्रथम बायोटेक पार्क स्थापित किया गया। आज का सवाल आप सभी के लिए, आगरा में, इलाहाबाद में, लखनऊ में, वाराणसी में। बहुत ही बढ़िया सा क्वेश्चन, अगर आप लोगों ने पूरा क्वेश्चन अच्छे से अटेम्प्ट किया होगा, पूरा वीडियो देखा होगा तो आप लोग रिप्लाई जरूर कर पाएंगे। तो कमेंट सेक्शन में आपके रिप्लाई का हमें इंतजार रहेगा, फटाफट से रिप्लाई कीजिए। और हमेशा की तरह आप लोग इस वीडियो को अपना प्यार और विश्वास लाइक और शेयर के माध्यम से जरूर दिखाइएगा। तो चलिए मिलते हैं फिर, आप लोग पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए। मिलते हैं फिर इसी के साथ ही नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए good bye and take care, love you all, thank you.